अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to ZaiQaa. Friends, आज की वीडियो है summerspecial. आज हम बनाएंगे केरला की फेमस kulukki Sharbat. ये ड्रिंक बहुत ही ज़्यादा रिफ्रेशिंग होती है, तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। आपको अगर मेरे रेसिपीज़ अच्छे लगते हैं, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने ग्लास में थोड़ा सा पानी ले लिया है और ये है Chia Seeds. इसे हम Sabja Seeds भी कहते हैं। ये दिखने में कुछ इस तरह से होते हैं और ये आपको किसी भी ग्रोसरी शॉप में मिल जाएंगे। तो यहाँ पे हम थोड़ा सा इसमें यूज़ कर रहे हैं। आप अगर एक से दो ग्लास बना रहे हो तो वन टीस्पून काफ़ी होता है। मैं इसे स्टोर करने वाली हूँ तो दो से तीन टीस्पून मैंने यहाँ पे इस्तेमाल किया है। ये फूल के तीन गुना हो जाएंगे। तो अब हम इसे सोक करने रख देते हैं साइड कर। अब ग्लास में थोड़ा सा और पानी ले लिया है, इसमें हम शुगर की सिरप बनाएंगे। तो यहाँ पे मैं अंदाज़न शुगर ऐड कर रही हूँ, आपको जितनी ज़रूरत हो आप ऐड कर सकते हो। यहाँ पे मैं फोर टेबलस्पून शुगर का सिरप बना रही हूँ थोड़े से पानी में। ये शरबत स्ट्रीट पे बहुत ज़्यादा फेमस रहती है, इसलिए मैं streetstyle में ही इसे बना रही हूँ। तो इसे अच्छे से इसमें डिज़ोल्व करेंगे। तो ये देखिए, शुगर की सिरप भी बनके तैयार हो चुकी है। आप चाहो तो पाउडर शुगर का इस्तेमाल भी कर सकते हो। तो फिलहाल ये शुगर सिरप साइड करके रख देते हैं। तो देखिए, हमारे चिया सीड्स, Sabja Seeds स्वेल होके तीन गुना हो चुके हैं। इसमें से ज़रूरत के हिसाब से इस्तेमाल करेंगे और बाकी हम स्टोर करेंगे। तो इस दोनों को साइड में रख देते हैं। और यहाँ पे दो ग्लास ले लिए जिसमें हमें शरबत बनानी है। तो इसमें आधे से ज़्यादा ठंडा पानी डाल रही हूँ, फुल भर के नहीं डालना है। थोड़ी सी जगह हमने बाकी रखी है ताकि बाकी सारी चीज़ें भी हम इसमें ऐड कर सकें। अब इसमें ऐड कर देते हैं नींबू का जूस। वैसे तो kulukki Sharbat बहुत बड़े ग्लास में बनाई जाती है और एक ग्लास शरबत के लिए एक नींबू का जूस यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे दो नींबुओं का जूस ले लिया है मैंने, जो छोटी साइज़ में नींबू आते हैं। दो दो टेबल स्पून या फिर टेस्ट के अकॉर्डिंग आप ऐड कर सकते हो। अब इसमें ऐड कर देते हैं एक एक चुटकी नमक, बहुत ज़्यादा नहीं ऐड करना है नमक। अब शुगर की सिरप जो हमने पहले बना के तैयार की थी, ये मैं यहाँ पे दो दो टेबल स्पून ऐड कर रही हूँ। लेकिन अगर आपको ज़्यादा मीठी पसंद है तो आप ज़्यादा ऐड कर सकते हो। यहाँ पे अच्छे से इसे मिक्स कर लेते हैं और आप टेस्ट को चेक कर ले। यहाँ पे कुछ कम ज़्यादा लग रहा है तो आप कर सकते हो टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब इसमें ऐड कर देते हैं Sabja Seeds. ये भी आप अपने टेस्ट के हिसाब से, अपनी ज़रूरत के हिसाब से ऐड कर सकते हो। मैं यहाँ पे तीन तीन टीस्पून ऐड कर रही हूँ और बाकी Sabja Seeds मैं स्टोर करूँगी। इसे हम फ्रिज में किसी भी एयर टाइट कंटेनर में स्टोर कर सकते हैं। तो अब इसमें ऐड कर देते हैं दो दो Ice Cubes.
फ्रेंड्स, आप चाहो तो आइस क्यूब्स को क्रश करके भी ऐड कर सकते हो इसमें। अब हम इसमें ऐड करेंगे ग्रीन चिल्ली। हल्का सा कट लगाए, क्रश नहीं करना है, बस हल्का सा कट लगा के इसमें डाल दें इस तरह से। अब हमें चाहिए कुछ इस तरह से स्टील का ग्लास या फिर कोई भी ऐसा ग्लास ले जिस पे आपने शरबत बनाई है, उस ग्लास पे इस तरह से फिट बैठ सके इस तरह से। और बहुत अच्छे से इसे शेक करते जाए इस तरह से, ताकि सारे फ्लेवर मिक्सअप हो। देखिए कुछ इस तरह से बहुत ही केयरफुली करें। तो देखिए बहुत अच्छे से मैंने इसे शेक किया है और हमारी ये kulukki Sharbat बनके तैयार हो चुकी है। मैं ये ग्लास निकाल लेती हूँ। तो देखिए हमारी kulukki Sharbat बनके तैयार हो चुकी है। इसे सर्व करना बाकी है। इसी तरह से हम दूसरा भी ग्लास शेक कर लेते हैं। अगर आपको ये कंफर्टेबल ना लगे तो आप किसी भी पानी की बॉटल में डाल के इसे अच्छे से शेक करें, क्योंकि शेक करना बहुत ज़रूरी है। और आपने जब इसे सर्व करना है फ्रेंड्स, तभी ही आप इसे शेक करें और चिली डालें इसमें। बना के नहीं रख सकते आप kulukki Sharbat को, वरना इसका टेस्ट बिगड़ जाएगा। तो देखिए मैंने इसे भी बहुत अच्छे से मिक्स किया है। इस तरह से झाग आने तक आप इसे शेक करें तो देखेंगे आप बहुत ही मज़े का फ्लेवर आएगा। तो इसमें मैंने आइस क्यूब्स डाल दिए हैं एक्स्ट्रा। तो यहाँ पे हमारी kulukki Sharbat केरला की फेमस रिफ्रेशिंग ड्रिंक बनके तैयार हो चुकी है। आपको ये ड्रिंक कैसी लगी आप ज़रूर ट्राई कीजिए और अपने फीडबैक कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर दें। मैं इंशाल्लाह फिर मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।